इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Motionleap एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और इसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है, ये सही से वर्क नहीं कर रही है, चल नहीं रही है, ओपन नहीं हो रही है, या फिर कोई दूसरी प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे सही कैसे करें, वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले पहला तरीका बेसिक ट्रबल शूटिंग ट्राई करनी है। फ़ोन के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और इसके बाद रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, तो आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रीबूट कर लें। अब ये करने के बाद आपको देखिए क्या करना है, अपनी एप्लीकेशन ओपन करके देखना है Problem Solved हुई है या फिर नहीं। अगर इससे Problem Solved नहीं होती है तो यहाँ पर दूसरा तरीका आप ट्राई करें। देखिए जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हैं ज़्यादातर प्ले स्टोर से करते हैं और लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं और कभी-कभी अपडेट में बग्स आ जाते हैं जिसकी वजह से एप्लीकेशन सही से काम नहीं करती है। तो अब आपको करना क्या है, कोई भी ब्राउज़र जैसे क्रोम ब्राउज़र में आप चले जाएं, यहाँ पर आपको देखिए सर्च क्या करना है, जो मैं सर्च कर रहा हूँ सेम वही सर्च कीजिए, Motionleap up to down. इसके बाद आपको अप टू डाउन की वेबसाइट पे Motionleap की एप्लीकेशन दिख जाएगी, ओपन कर ले इसे। जैसा मैंने बताया लेटेस्ट वर्जन पे आपको क्लिक नहीं करना है, आप ओल्डर वर्जन पे क्लिक करें। यहाँ आप नीचे आएंगे तो आपको बहुत सारे पुराने ओल्डर वर्जन मिल जाएंगे, तो आप कोई भी एक चुन लें, जैसे ये वाला। इसके बाद इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद देखिए, डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, जो आपके फ़ोन में ऑलरेडी मौजूद है उसे इंस्टॉल करें। उसके बाद आपने जो डाउनलोड किया है उसे इंस्टॉल कर लें एंड ओपन करें एप्लीकेशन। देखिए Problem Solved हो जाएगी। ये सब आपने कर लिया है और प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है तो यहाँ पर ये आखिरी तरीका ट्राई करें। एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करें इस तरीके से, ऐप, ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, ओपन कर लें। यहाँ पर स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें, क्लियर डेटा कर दें, ठीक है। इसके बाद आपकी Problem Solved हो जाएगी डेफिनेटली। अगर कोई प्रॉब्लम डेवलपर की तरफ से होगी तो आप थोड़ा वेट कर लें, वो खुद ही प्रॉब्लम सही करके दे देंगे। अगर आपकी तरफ से प्रॉब्लम होगी तो जो तरीके मैंने बताए उससे Problem Solved हो जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।